Hello everyone, welcome back to my channel. जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे फ्रेंड्स। तो स्वागत है आप सभी का मेरे एक और न्यू वीडियो में। फ्रेंड्स, जो लोग वीडियो पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और आज जो दिन है सोमवार है और अभी सुबह के बज गए हैं पाँच, तो मैं यहाँ पे उठ गई हूँ और उठ करके सबसे पहले मैं यहाँ पे फेस पे ठंडा ठंडा पानी के छींटे मारती हूँ और उसके बाद अच्छे से हैंड वॉश करके और अब मैं जो है थोड़े से अपने बाल को सही करूँगी, क्योंकि जब मैं सोने जाती हूँ उस टाइम पे ना मतलब बिल्कुल ढीला ढीला इस तरह से चोटी करके सोती हूँ ताकि बाल जो है ना उलझे नहीं, क्योंकि अभी जैसे बारिश के टाइम से ना सर्दियाँ स्टार्ट हो गई हैं तो इस टाइम पे बाल थोड़े से हेयर फॉल होते हैं, तो इसलिए मैं ना और पूरे दिन तो ऐसे ही क्लचर लगा करके जुड़े बना के ही पूरा दिन निकल जाता है। और यहाँ पे मैं बाहर आकर देख रही थी कि हस्बैंड मार्केट के लिए निकल चुके थे, तो अंदर से गेट लॉक है कि नहीं, तो वो अंदर से वो मतलब बाहर से ही ना लॉक करके चले जाते हैं। और तो क्योंकि अगर जिस दिन खुला रहता है ना उस दिन आ, मेरे यहाँ अंदर गार्डन में फ्लावर है अड़हुल का, तो क्या होता है ना कि जो मॉर्निंग में वॉक लोग करती हैं वो लोग मतलब सारा फूल तोड़ ले जाती हैं, तो फिर पूजा करने के लिए मेरे लिए नहीं बचता है। तो वही मैं मतलब डेली चेक कर लेती हूँ कि अंदर से लगा हुआ है गेट कि नहीं लगा हुआ है। तो किसी किसी दिन हस्बैंड भूल जाते हैं ना अंदर से लगाना, तो क्या होता है कोई ना कोई फूल लेकर चला जाता है। और एक दो फूल वो लोग नहीं लेती हैं ना, पूरा फूल ही तोड़ लेती हैं। और उसके फ्रेंड्स आज मैं बच्चों को बच्चे के लिए बना रही हूँ टिफ़िन के लिए जी जीरा आलू। तो रात में ही मैंने आलू को बॉयल कर दिया था वही ग्यारह बजे के करीब में, तो आलू बिल्कुल ठंडा हो चुका था और बाहर ही मैंने रखा था क्योंकि अभी जो है ना हल्का हल्का ठंडी स्टार्ट हो गया है और इस टाइम पे जो है ना ख़राब नहीं होता है, तो इसीलिए मैंने फ्रिज में नहीं रखा। ऐसे भी ज़्यादा रात में ही मैंने आलू को बॉयल किया था। तो बस यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तेल डाला है, जीरा और हरी मिर्च अच्छे से चटक गया है। उसके बाद मैं इसमें डाल दी हूँ आलू, बॉयल आलू। और अब इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालने के बाद और जब ये अच्छे से भुन जाएगा उसके बाद मैं इसमें डालूँगी अमचूर पाउडर। और ये जी, जीरा आलू बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और बच्चे आजकल ना मतलब कुछ भी इन लोग को टिफ़िन में दीजिए तो ये लोग ना नुकुर करते हैं। और बाबू तो रोज़ इसको मैं एक पराठा डेढ़ पराठा ऐसे दूंगी, बोलता है कि मम्मी एक पराठा दो तो मैं दो देती हूँ। तो वो क्या करता है, कभी आधा खा के आता है, कभी एक खा के आता है, कभी कभी ऐसा होता है पूरा लंच बॉक्स ही ये वापस लेकर के आता है। तो समझ में नहीं आता ना कि इन लोग को मैं क्या दूँ जो ये लोग बिल्कुल आ, मतलब खा करके आए। और जब बच्चे ऐसे पूरा टिफ़िन वापस लेके आते हैं ना तो बहुत ज़्यादा टेंशन होता है और अगर ये लोग डेली ऐसे ही करेंगे तो वीकनेस भी हो जाएगा इन लोग को। तो इसीलिए ना मेरा दिमाग काम नहीं करता है कि मैं इन लोग को क्या दूँ जो ये लोग खा करके आए। अगर इन लोग को मैं पास्ता दे दूँ, चाउमीन दे दूँ, मैगी दे दूँ ना तो चाहे जैसे भी बना दीजिए, बॉयल करके ही बना दीजिए तो पूरा ये लोग चट करके आएँगे। लेकिन अगर इन लोग को हेल्दी खाना दीजिए तो फिर इन लोग का जो है यही होता है। लेकिन फिर भी मैं इन लोग को अनहेल्दी बिल्कुल भी नहीं देती हूँ। कभी कभी हो जाता है महीने में एक आध बार पास्ता और मैगी दो बार हो जाता होगा, लेकिन ये लोग खाएँ या ना खाएँ मैं यही देती हूँ कि आदत डालो तुम लोग और मतलब शुरू से ही, लेकिन अभी तक इन लोग का आदत नहीं पड़ा है। तो यहाँ पे देखिए जीरा आलू हो गया था और फ्राई बहुत अच्छे से मैंने किया है और इधर मैं बना ले रही हूँ गर्मा गर्म पराठा। तो दोनों बच्चों के लिए ही पराठा बनाती हूँ क्योंकि यही दोनों लोग स्कूल जाते हैं। और कभी कभी रोटी भी दे देती हूँ, लेकिन जीरा के, जीरा आलू के साथ पराठे ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पे रोटी मेरी बन गई थी और उसके बाद यहाँ पे मैं थोड़ा सा जो किचन का काउंटर है ना, इसको भी मैं क्लीन कर लेती हूँ। जैसे जो आटा का पड़थन गिरा रहता है ना तो उसको अच्छे से झाड़ लेती हूँ। चकला बेलन मैं दोनों टाइम ही धो लेती हूँ। इसमें जूठा जो मतलब जूना होता है ना, उसको मैं नहीं लगाती हूँ, ऐसे ही मैं साफ़ कर लेती हूँ। और आटा जब भी मैं गूंथती हूँ तो आप कभी भी देखिएगा ना, मेरा परात जो है ना बिल्कुल चिकना होता है, बिल्कुल उसमें थोड़ा सा भी आटा नहीं लगा होता है, लगता ही नहीं है कि इसमें जो है ना आटा गुदा हुआ है। तो इस तरह से मेरे क्लीन रहते हैं तो दोनों टाइम तवा और चकला बेलन ये सब मैं साफ़ करके रख लेती हूँ। और दो चार दिन पे ना फिर मैं अलग से जूना रखी हूँ, उससे मैं चकला बेलन और ये जो बड़ा वाला परात है इसको मैं साफ़ करती हूँ, नहीं तो दोनों टाइम ऐसे ही करती हूँ। तो इधर मैं पानी भी नहीं पी थी और अब मुझे लग रही थी प्यास। अभी थोड़ा सा थोड़ा सा ठंडा मतलब स्टार्ट हो गया है ना तो गर्मी नहीं होता है तो ऐसा नहीं लगता है कि बिल्कुल तुरंत पानी ही पिया जाए। लेकिन गर्मी में जब मैं उठती थी ना, सबसे पहले जो मेरा काम होता था पानी पीने का ही होता था। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे रख दिया है पानी, तब तक गर्म हो जाएगा। और यहाँ पे बच्चे लोग का जो है लंच बॉक्स को मैं अच्छे से एक सूखे कपड़े से साफ़ कर ले रही हूँ। तो साफ़ करके यहाँ पे मैं रख दूँगी और अब मैं क्या करूँगी ना कि थोड़ा सा ये ठंडी मतलब सब्ज़ी जो है थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो फिर मैं इन लोगों को लंच बॉक्स में रख दूँगी। और यहाँ पे अभी बाबू तुरंत उठ गया था और उठ करके उसको मैंने तैयार कर दिया था और तैयार करके वो मतलब हॉल रूम में बैठा हुआ था, मोबाइल देख रहा था और मैं यहाँ पे बेड को सही कर ले रही हूँ क्योंकि बाबू उठ गया ना फटाफट बेड को सही कर लूँगी और सही करने के बाद फ्रेंड्स अब जो है मैं ना लगूँगी अपने जो बाकी के काम है वो करने में और बच्चे जब स्कूल चले जाते हैं ना तो काम बहुत जल्दी जल्दी हो जाता है, आराम से भी हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, सबसे पहले अभी बिस्तर को अच्छे से झाड़ लूँगी। झाड़ने के बाद क्योंकि अभी मैंने झाड़ू नहीं किया था, जैसे ही मैं उठी थी उस टाइम पे मैं सिर्फ़ बासी घर ही निकाली थी किचन में। जैसे मैं उठती हूँ तो बासी घर में ही पहले झाड़ू कर लेती हूँ। तो यहाँ पे अब जो है ना मतलब बीस मिनट का टाइम था तो यहाँ पे बाबू का जो ये है ना मतलब संडे को ही मैंने इन लोग का यूनिफॉर्म धोया हुआ था तो बाबू का यहाँ पे मैं ड्रेस आयरन कर दे रही हूँ।
और ये वाइट वाला ही ड्रेस ना मतलब आयरन होता है और जो इसका पीटी ड्रेस है टी शर्ट है तो उसको आयरन करने का ज़रूरत पड़ता नहीं है। और अभी मैं इसका ना मतलब दो दिन होता है वीक में दो दिन तो फिर मैं उसी टाइम पे कर लूँगी। तो यहाँ पे बच्चे चले गए थे, उसके बाद मैं अपना यहाँ पे बैठ गई हूँ एक्सरसाइज करने के लिए। तो अभी मैं इधर पंद्रह दिन से डेली मतलब आधे घंटे का टाइम निकालती हूँ। सात बीस मतलब सात पंद्रह, सात दस तक बाबू निकल जाता है मतलब सात दस तक इन लोग का वैन आ जाता है। और उसके बाद मैं आकर के और बेड वेड सही करते करते पाँच मिनट हो जाता है और सात पंद्रह, सात बीस पे मैं यहाँ पे बैठ जाती हूँ एक्सरसाइज करने के लिए। तो ये मैं एक्सरसाइज आठ बजे तक, आठ पैंतालीस तक, आठ पचास तक ऐसे कर लेती हूँ। तो क्योंकि अभी जो मेरे साथ हेल्थ इशू है ना मतलब जो ओवरी का सिस्ट है रामदेव बाबा बोलते हैं कि इस एक्सरसाइज से ओवरी का सिस्ट भी मतलब ख़त्म हो जाता है और साथ ही साथ बेली फैट भी कम होता है। क्योंकि मेरा जो शरीर का जो वेट है ना मतलब वेट तो हाइट के हिसाब से मेरा बत्तीस बार से बिल्कुल ख़त्म हो गया, लेकिन बेली फैट जो है वो मेरा ज़्यादा ख़त्म नहीं हुआ। पहले तो बहुत ज़्यादा था, लेकिन अभी जो है, अभी भी है। तो इसीलिए मैं आजकल पंद्रह दिन से जो बैठ कर के एक्सरसाइज करने वाली है, ये सभी एक्सरसाइज मतलब बीस, पच्चीस, आधे घंटे का ऐसे ही मैं करती हूँ, किसी दिन बीस मिनट, किसी दिन पच्चीस मिनट, किसी दिन आधे घंटे का ही। क्योंकि एक्सरसाइज हर किसी के लिए बहुत ज़रूरी है और इस टाइम पे तो और भी, क्योंकि मतलब सभी को ना मतलब नई नई बीमारियाँ हो रही हैं और जब से हम लोग ना ये लिए हैं कोरोना वाला वैक्सीन, उस टाइम से सभी के साथ और भी ज़्यादा हेल्थ इशू जुड़ गए हैं। तो इसलिए हम लोग को अपने ऊपर और मतलब परिवार के सभी लोग को अपने ऊपर ध्यान देना चाहिए। कम से कम डेली मतलब कुछ भी हो आपको ज़रूर योगा ज़रूर करिए, दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट ऐसे ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि स्वस्थ रहना बहुत ज़रूरी है। चाहे कितने भी पैसे रहें ना, घर में कितने भी दौलत रहें, अगर इंसान स्वस्थ नहीं है तो पूरा पैसा दौलत हर कुछ बेकार है। मान लीजिए कि हम लोग के यहाँ बहुत ज़्यादा पैसा है, किसी चीज़ की कमी नहीं है, खाने पीने पहनने ओढ़ने का कोई चीज़ का कमी नहीं, लेकिन अगर एक किसी भी घर में एक सदस्य का दवा चलता है ना, जो बीमार रहता है, तो वो सब कुछ बेकार लगता है, मतलब वो खुशी नहीं रह जाती है। अगर मानिए दाल रोटी ही मिल रही है, सभी लोग स्वस्थ हैं, सभी लोग का हेल्थ सही है, मिलजुल के रह रहे हैं, तो उसमें बहुत खुशी होती है। तो इसीलिए हम लोग को अपने ऊपर और परिवार के हर एक सदस्य के ऊपर ध्यान देना चाहिए। तो यहाँ पे मेरे जितने भी काम थे वो सब कुछ मैंने कर लिए हैं और अब मैं पूजा भी मेरी हो गई थी और यहाँ पे अब मैं आ गई हूँ, थोड़ा सा कंघी कर लूँगी क्योंकि बाल जो है ना मतलब टूटते हैं तो अंदर कंघी मैं नहीं करती हूँ। फर्स्ट में जो कंघी करती हूँ बाहर ही कंघी करती हूँ ताकि जो भी बाल वाल है ना बाहर ही मतलब सब मैं वहीं पे फेंक देती हूँ, नहीं तो अंदर कितना भी सफाई से करिए तो एक दो बाल गिर जाते हैं तो वो देखने में मतलब बहुत ही बुरा लगता। अगर बाबू मेरा खाना खाते रहेगा ना, अगर वो कहीं एक बाल देख जाता है फर्श पे तो बिल्कुल वो खाना छोड़ देता है। तो यहाँ पे मेरी कंघी हो चुकी थी और थोड़ा सा मैं तैयार हो गई थी और अब आ गई हूँ खाना बनाने। तो यहाँ पे मैं अभी चढ़ाऊँगी दाल और इधर मैं रख दी हूँ कढ़ाई। तो आज मैं बनाऊँगी दाल चावल और भिंडी की भुजिया। और जो मैंने जीरा मतलब आलू बच्चों लोग के लिए दिया था ना, वो थोड़े से बचे हुए थे तो थोड़ी सी वो सब्ज़ी रहेगी या थोड़ी सी ये सब्ज़ी रहेगी तो सभी के लिए हो जाएगा। और बिल्कुल सुबह ने मतलब अभी जब जिस टाइम पे गर्मी था, उस टाइम पे मैं जब बिल्कुल मॉर्निंग में उठ रही थी तो आलस नहीं लग रहा था। अभी ठंडा का मौसम आ गया ना तो सुबह बिल्कुल ठंडा ठंडा रहता है ना तो उठने का मन नहीं होता है। लेकिन मजबूरी है बच्चों को, बच्चे लोग को अगर नहीं जाना रहता ना तो आधा घंटा, एक घंटा लेट में ही उठती छः बजे भी उठती तो उस टाइम पे भी काम हो जाता। लेकिन बच्चे लोग के लिए अगर मैं जल्दी नहीं उठूँगी ना तो दिन छोटा होने लगा है तो फिर सुबह में सब कुछ तैयारी करिए ना तो सब कुछ सही टाइम पे नहीं हो पाता है। यही है अपनी ज़िम्मेदारी को निभाने के लिए ना मन हो या ना हो, बच्चे लोग के लिए, हस्बैंड लोग के लिए उठना ही पड़ता है, क्योंकि करना सब कुछ हमें ही है। तो हम लोग थोड़ा सा ही तो हम लोग के थोड़े से आलस से ना पूरा काम जो है ना बहुत ज़्यादा लेट हो जाता है। तो इसीलिए थोड़ा सा जल्दी ही उठ जाइए ना तो मेरा सभी काम बहुत जल्दी हो जाता है। लगभग आज साढ़े दस बजे तक मेरे सभी काम कंप्लीट हो गए थे। जैसे ही घर की साफ़ सफ़ाई और बच्चे गए, वैसे ही मैं यहाँ पे नहा धो कर के पूजा करने के बाद लग गई थी तुरंत किचन में और दोपहर का खाना भी मेरा बन चुका है और अभी जो बर्तन थे ना, जो मैं, जैसे मैं सब्ज़ी बना लेती हूँ तो जो भी बर्तन खाली करने वाले होते हैं वो सब मैं खाली कर लेती हूँ और खाली करके सभी बर्तन को मैं धो लेती हूँ। तो इससे क्या होता है ना, पूरा दिन किचन क्लीन रहता है और अब यहाँ पे चावल भी बन चुका था तो चावल मैं कुकर में ही बनाती हूँ और कुकर से ही माड़ में निकाल लेती हूँ, आराम से निकल जाता है। और फ्रेंड्स, अभी जो टाइम हो रहा था, बज रहा था साढ़े दस साढ़े दस बजे तक मेरे सभी काम कंप्लीट हो चुके हैं और यहाँ पे कल के धोए हुए कपड़े थे तो कपड़े भी सूख चुके थे तो यहाँ मैं सोची कि चलो कपड़े को भी बैठे बैठे फोल्ड कर देती हूँ। तो और अभी जो है ना, इसके बाद दो बजे बच्चे आएँगे और अभी हस्बैंड आएँगे तो फिर मतलब लगना पड़ेगा। काम तो थोड़ा थोड़ा दिन भर ही रहता है, हम लोग का काम जो है ख़त्म होने वाला नहीं है। लेकिन हाँ जो एक तार से, एक सुर से लगे रहना पड़ता है, जो ज़्यादा हार्ड भारी काम है वो सब कुछ हो चुके हैं। अब बस वही खाना पीना खिलाना सबको। आई होप आज की।